Hey guys, hope you all are doing well. तो मैं बबीता और आप सभी का इस चैनल पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे खस्ता सी मटर की कचौरियाँ। सर्दियों का मौसम है और खूब सारी अलग अलग तरह की सब्जियाँ अवेलेबल हैं, फ्रेश सब्जियाँ। एक बार सीज़न चला जाएगा तो ये सारी फ्रेश सब्जियाँ भी चली जाएंगी। तो मैंने सोचा कि उन्हें इन सब्जियों से कुछ रोज़ चटपटा सा बनाया जाए जो tasty भी हो और हेल्दी भी हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मटर की कचौरियाँ। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले डो लगाएंगे, उसके लिए मैंने 2 कप मैदा लिया है और उसमें डाल देंगे नमक। अच्छे से नमक और मैदा को मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो आटा भी ले सकते हैं या हाफ़ आटा या हाफ़ मैदा ले सकते हैं। इसमें 1/4 कप डाल दिया मैंने रिफाइंड Oil मोयन के लिए और अच्छे से मोयन को मिक्स कर लेंगे और इस तरह से बाइंडिंग करके देखेंगे तो अच्छे से बाइंडिंग हो जाएगी। तो हमारा जो मोयन है वो अच्छे से लग चुका है। आटा लगाने के लिए मैंने लिया है गुनगुना पानी। थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और इसका एक सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे। पानी एक साथ ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालेंगे और बिल्कुल सॉफ्ट सा हम डो लगा लेंगे, क्योंकि जो कचौरियों का डो होता है वो बिल्कुल सॉफ्ट होता है और समोसे का डो हार्ड लगता है। तो आप देख सकते हैं जो हमारा डो है वो कितना सॉफ्ट है। अब हल्का सा इसके ऊपर Oil लगाएंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसको सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक ये सेट होता है, जो हमारी FILLING है उसकी प्रिपरेशन कर लेते हैं। 1 कप लिया मैंने उसके लिए मटर, 2 से 3 हरी मिर्ची, थोड़ा सा हरा धनिया और कुछ अदरक के टुकड़े। तीखापन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप मिर्ची ऐड कर सकते हैं। और अब इसका फाइन सा यानी एक दरदरा सा हम पेस्ट बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने दरदरा जो हमारी मटर है उनको पीस लिया है। ज़्यादा इसको बारीक हम नहीं करेंगे तक, क्योंकि जब हम मटर खाएं, जब हम कचौरी खाएं तो हमें लगना चाहिए कि उसमें मटर हैं। अब लगाएंगे इसमें तड़का, तो उसके लिए मैंने 1 चम्मच घी, आधी चम्मच जीरा, 1 चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हींग 2 पिंच के अकॉर्डिंग, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, आधी चम्मच लिया मैंने Garam masala, आधा ही चम्मच लिया मैंने जीरा पाउडर, 1 चम्मच सौंफ, क्योंकि सौंफ का और मटर का जो फ्लेवर है वो काफ़ी उभर के आता है। थोड़ा सा नमक, काला नमक, और आधी चम्मच लिया मैंने Amchur powder, थोड़ा सा सफ़ेद नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और सारे मसालों को लो फ्लेम पर अच्छे से हम भून लेंगे। जब भी आप मसाले भूनें तो गैस की फ्लेम को हमेशा लो रखें, नहीं तो मसाले हमारे सारे जल जाएंगे।
अब दो चम्मच ऐड करेंगे इसमें हम बेसन बाइंडिंग के लिए, ताकि जो हमारी FILLING है वो बिखरे ना, अच्छे से एक जगह सेट हो जाए। और एक से दो मिनट इसको हम भूनेंगे। जब इसमें एक अच्छी सी खुशबू आने लग जाए तो हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। उसके बाद ऐड करेंगे मटर, जिसको हमने दरदरा सा पीस लिया था। मटर और मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। एक चम्मच ऐड करेंगे इसमें चीनी। चीनी से इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर आएगा, अमचूर से खट्टापन और चीनी से हल्का सा मीठापन आएगा। इससे जो हमारी कचौरियाँ वो काफ़ी tasty बनेंगी। मसाला हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है और इसको निकाल लेते एक प्लेट में ताकि ये ठंडा हो जाए। अच्छे से फैला देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और ठंडा होने के बाद इसकी छोटी छोटी सी बॉल बना लेंगे ताकि इजीली हम इसकी FILLING कर सकें। आप चाहें तो बिना बॉल बनाए भी इसको कचौरियों में भर सकते हैं। आटे को भी अब एक बार अच्छे से मसल के सेट कर लेंगे। आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। देखिए कितना सॉफ्ट आटा हमारा लगा है। अब इसकी बना लेंगे लोइयाँ। तो लोइयाँ हम इतनी बड़ी बनाएँगे, जितनी हमने ये मसाले की बॉल्स बनाई है उससे हम उसको दुगना बड़ा बनाएँगे। तो मैंने सारी लोइयाँ बना ली हैं। अब धीरे धीरे इसे किसी चकले पे या किसी भी बोर्ड पे रख के आप उंगलियों की मदद से इस तरह से इसे बेल लीजिए ताकि ये बीच से हल्की सी मोटी और किनारों से हल्की सी पतली होनी चाहिए। और अब इसके अंदर एक एक मसाले की बोल रखेंगे और चारों तरफ से इसको अच्छे से लॉक कर देंगे ताकि कहीं से भी ये खुले ना। चारों तरफ से अच्छे से लॉक करने के बाद इसको वापस शेप दे देंगे एक लोई की। आप चाहें तो बेलन की मदद से भी इसे इस तरह से बेल सकते हैं और सेम प्रोसीजर है। उसके अंदर मसाले की बोल रखिए और चारों तरफ से इसको अच्छे से सील कर दीजिए। तो आप लोई हमेशा जितनी आप मसाले की बोल बनाएं उससे थोड़ी सी यानी डबल करनी चाहिए। तो इसी तरह से मैंने सारी जो कचौरियाँ हैं उनको रेडी कर लिया है। अब हथेलियों की मदद से इस तरह से बीच से इसको प्रेस करेंगे ताकि ये अच्छे से फूल सकें। तो इसी तरह से मैंने सारी कचौरियों को हथेलियों की मदद से प्रेस कर लिया है। तेल मैंने गरम कर लिया है और धीरे धीरे एक एक करके लोई इसमें जो हमारी कचौरियाँ हैं उनको छोड़ते जाएँगे। छोड़ने के बाद कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए इनको हम बिना छेड़े इसी तरह से फूलने देंगे। तो जो हमारा Oil है वो ना तो ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ही ठंडा होना चाहिए, इसे बिल्कुल मीडियम गर्म होना चाहिए ताकि धीरे धीरे जो कचौरियाँ उसमें पक सकें और क्रिस्पी हो सकें। तो इस तरह से बार बार उनको उलट पुलट करते रहेंगे। गोल्डन ब्राउन होने के बाद इन्हें निकाल लेंगे। तो कचौरियाँ हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है, इनको हम निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से मैंने सारी कचौरियों को निकाल लिया है और अब इन्हें गर्मा गर्म हम हरी चटनी के साथ, लाल चटनी के साथ, सॉस के साथ, चाय के साथ गर्मा गर्म इन कचौरियों को आप सर्व कर सकते हैं। और ये एकदम खस्ता सी यम्मी सी होती, खाने में भी बहुत tasty लगती हैं। तो आपको मैं एक कचौरी काट कर दिखाती हूँ कि ये कितनी खस्ता बनी है। तो आप चाकू की मदद से काट के देखिए तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल खस्ता बनी है। इसकी आवाज़ भी आप सुन सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि कैसे ये एकदम से क्रिस्पी हैं।
मैं आपको अच्छे से तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितनी क्रिस्पी बनी है। तो इस तरह से आप घर पर ही खस्ता सी कचौरियाँ बना सकते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसी। इसे बनाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता और फटाफट से ये बन जाती हैं, बहुत ही tasty भी होती हैं। और सर्दियों में तो काफ़ी सारी फ्रेश सब्जियाँ अवेलेबल हैं, तो आप उन सब्जियों से काफ़ी सारी डिशेस बना सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपके कमेंट्स प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स से हमें काफ़ी हौसला मिलता है और हमें कुछ ना कुछ नया बनाने के लिए ये उत्साहित करती हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स भी ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ आपके और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye and thank you for watching.